तो नमस्कार दोस्तों, पार्ट टू में आप सभी का स्वागत है। इसमें आप सभी को मैं बता रहा था कि क्या-क्या निर्देश आए हुए हैं, नया और पुराना, जिसको आप सभी को मैं आसानी से समझा के कोई भी कन्फ्यूज़न से दूर करना चाहता हूँ। तो हम लोग यहाँ तक कंप्लीट कर चुके थे, इसके आगे हमको बताना था। तो देखिए आपका यहाँ पर लिखा हुआ है 4.1 में देखते हैं, इसके हमको ज़रूरत नहीं है। दूसरा, लास्ट ईयर का आपको एग्ज़ाम सॉरी लास्ट ईयर का मार्कशीट आपको लगाना पड़ता है, ये तो आप सभी को पता है, ठीक है। और इसके बाद है शपथ पत्र, जो गैप वाले हैं उन सभी को गैप सर्टिफिकेट लगाना होगा, वो भी ओरिजिनल, ध्यान रखिएगा। चाहे आप प्राइवेट में पीजी का करें चाहे यूजी का करें, आपको क्या कर रहा होगा, अगर आप गैप करें हैं, जैसे 2021 में कुछ पास किए हैं, ठीक है, सॉरी 2020 में, अब 2022 में आप देना चाह रहे हैं तो आपका कितने साल का गैप हो गया, एक साल का, क्योंकि 2021 में आपने कुछ एग्ज़ाम दिलाया नहीं, तो आपको एक साल का गैप सर्टिफिकेट बनाना होगा। कहाँ से, नोटरी वाले के पास जाना, वहाँ से आप बनवा के लाएंगे और ओरिजिनल को आपको जमा करना होता है। ऑनलाइन में कोई किसी भी प्रकार का यहाँ पर आपका मार्कशीट वगैरह जमा करना तो नहीं होता, लेकिन फॉर्म जैसे स्टार्ट होगा तो मैं प्रोसेस वाला जो वीडियो बनाऊंगा कि ऐसे ऐसे फॉर्म आपको मोबाइल से या कंप्यूटर से भरना सिखाऊंगा, तो उसमें आप सभी को मैं बताऊंगा कि कैसे करना है, ठीक है। और देखिए यहाँ पर बोल रहा है, अगर कोई पाठ्यक्रम का एक या दो वर्ष या 2022 के पूर्व की पाठ्य परीक्षा उत्तीर्ण किया है और इस बीच पाठ्यक्रम में परिवर्तन आ गया हो तो प्रश्न पत्र के चयन के परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु पात्रता प्रमाण पत्र हेतु अकादमिक शाखा में जाकर प्रमाण पत्र परीक्षा आवेदन पत्र के साथ मूल प्रति में संलग्न करें। समझिए भाई इसको बात को, यूनिवर्सिटी में मान लो जब आप पढ़ रहे थे दो, एक या दो वर्ष या फिर 2022 के पहले, ठीक है, अब उसमें क्या हो गया, सिलेबस चेंज हो गया, तो सिलेबस चेंज हो गया तो आपको पात्रता प्रमाण पत्र बनवाना पड़ेगा। ये रेगुलर वालों के लिए है, हम प्राइवेट वालों का कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो आपको पात्रता प्रमाण पत्र जाके जमा करना होगा, वहाँ से लाना होगा, ठीक है। इसके बाद इसकी ज़रूरत नहीं है। इसके बाद ये जो 4.7 है उसको देखते हैं। बहुत सारे छात्र पूछते हैं कि एक साथ हम दो दो करेंगे, इधर एम कॉम भी कर रहे हैं, इधर पी जी डी सी भी कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाली लाइन यहाँ पर लिखी हुई है। किसी परीक्षार्थी को एक सत्र में विश्वविद्यालय की एक से अधिक उपाधि या डिप्लोमा परीक्षाओं में सम्मिलित होने की पात्रता नहीं है। हर बार मैं बताता हूँ, कमेंट में बताता हूँ, ग्रुप्स में भी बताता हूँ, व्हाट्सअप वाले में सब में बताता हूँ कि बार बार आप सभी को कि भाई एक से ज़्यादा मत पढ़ना यहाँ पर, ठीक है, चाहे प्राइवेट हो चाहे रेगुलर हो, लेकिन कोई मानता ही नहीं। छूट दी गई है, लेकिन कौन कौन सा वो ध्यान रखिए। केवल भाषा में डिप्लोमा, मान लो जाए आप बीएससी कर रहे हैं, इसके साथ मतलब बीएससी हो गया, सॉरी एमएससी लेते हैं क्योंकि आप शुरुआत में तो लोगे नहीं, एमएससी कोई कर रहा है तो वो ना इसके साथ एक डिप्लोमा कर सकता है कोई लैंग्वेज में, जैसे यूरोपियन लैंग्वेज में कर सकता है, हिंद और हिंदी लैंग्वेज में कर रहा है, ये डिप्लोमा है सिर्फ, फिर इधर कुछ भी करे, पर आप डिप्लोमा कर सकते हैं केवल भाषा में। कुछ लोग ऐसे होते हैं कंप्यूटर का कोर्स करना चाह रहे हैं, इधर एमएससी कर लो और आप डीसीए भी कर सकते हो एक साथ, वन ईयर पार्ट टाइम, ये दोनों आप कर सकते हो एक साथ। लेकिन इसके अलावा कोई भी ऐसा आपका कोर्स नहीं है जिसको आप एक साथ कर सकें, ध्यान रखिएगा, ठीक है। पिता पति का नाम ध्यान रखिएगा। विवाहित महिला जो होगी वो अपनी विश्वविद्यालय की प्रक्रिया के तहत अगर उपनाम परिवर्तन हो चुका तभी आप पति का नाम अंकित करेंगे, अन्यथा अपने पिताजी का करें। गैप होगा तो गैप सर्टिफिकेट लगाएं, वो भी मूल प्रति करना पड़ता है। ये वाला वेबसाइट है जहाँ से आपको फॉर्म भरना है, पूरी डिटेल मैं दूंगा, वहाँ से आप समझ जाएंगे, ठीक है। इसके बाद और यहाँ से आप डाउनलोड भी कर पाएंगे, ये जो सिलेबस पीडीएफ अवलोकन ये सब चीज़ें जो हैं यहाँ इस वाली वेबसाइट से मिलेगा आपको। इसके बाद जो है जो भूतपूर्व एक्स रेगुलर है या फिर सप्लीमेंट्री वाले हैं उनको प्रश्न पत्र परिवर्तन नहीं होगा, जिसमें आए हैं उसी में ही आपको करना पड़ेगा। प्रायोगिक विषय का मैंने बता दिया कि आपको सबसे पहले महाविद्यालय के प्राचार्य के पास जाना होगा, है ना। प्रायोगिक विषय का चयन करने की स्थिति में संबंधित महाविद्यालय के प्राचार्य से यह प्रमाण पत्र संलग्न करना आवश्यक है और निर्धारित अवधि तक प्रायोगिक कार्य पूर्ण कर लिया है। अनुत्तीर्ण परीक्षार्थियों को उत्तर प्रमाण पत्र की आवश्यकता नहीं है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद ध्यान रखिएगा पर्यावरण अध्ययन जो है पूर्व में उत्तीर्ण कर चुका है तो उसकी छाया प्रति लगा दीजिए, और अगर नहीं किया है तो आपको फॉर्म भरना होगा, तो एक सौ अस्सी रुपये अलग से लगेगा। ये सब जवाबदारी आप स्वयं की है, जो भी डिटेल भरेंगे वो आपके अपने ऊपर जिम्मेदारी ले रहे हैं, ठीक है। इसके बाद प्रायोगिक विषय के लिए आपको आपको पंजीयन करना पड़ेगा परीक्षा केंद्र में या महाविद्यालय में जाकर। उसके बाद जो है आपको ऑनलाइन आवेदन करना स्टार्ट करना है। पीजी के लिए भी मैं बता दिया हूँ, सुधार वर्ग में आवेदन व आवेदकों को विश्वविद्यालय कार्यालय आकर आपको अनुमति लेनी होगी। जो श्रेणी सुधार कर रहा है उसको पहले यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा, फिर वहाँ से होगा, तब परीक्षा में ऑनलाइन आवेदन आप कर पाएंगे, ठीक है। पूरी डिटेल में एक एक चीज़ों को बता दिया हूँ, परीक्षा का माध्यम जो लेंगे उसी में होगा, ठीक है। तो इस तरह से ये निर्देशों का सिलसिला कंप्लीट होता है और आपके दोनों पार्ट आप देख लीजिए अच्छे से, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एक एक पॉइंट को मैंने बता दिया है, वीडियो इसीलिए लंबा हुआ है। और कोई भी जानकारी छूट जाती है तो नीचे कमेंट सेक्शन पर कमेंट कर लीजिएगा, वहाँ से पूरा डिटेल आप सबको बता देंगे। और कोई भी दिक्कत होता है तो नीचे ग्रुप्स के पूरे लिंक दिए हुए हैं, वहाँ से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं और कोई भी डाउट है तो उसको पूछ सकते हैं। बने रहेगा लगातार, रोज़ के रोज़ आप सभी को इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Lakshansh coaching classes.